अस्सलामुअलैकुम। एक छोटी सी वीडियो मैं आपके सामने लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको स्लीव्स की और दामन की डिज़ाइन बताऊंगी। इसकी फुल वीडियो आपको देखनी है तो आप मेरे दूसरे चैनल पर देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो इस स्लीव्स को बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे नेट लिया है और नेट में जो फ्लावर है उसको हमने इस तरह कट कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से सबसे पहले हम सारे फ्लावर्स को कट करेंगे। उसके बाद में गोटा लेस की हमने यहाँ पे दो लाइन लगा दी है। उसके बाद में हमने जो फ्लावर कट किया था नेट के ऊपर से, इस फ्लावर को हम यहाँ पे बिल्कुल बीच में रखेंगे। ये जो हमने दो लेस लगाई है बिल्कुल हमने उसके बीच में इस फ्लावर को रखा है और इसे अटैच करने के लिए हमें यहाँ पे डबल सिलाई करनी होगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से हम डबल सिलाई करेंगे और इस फ्लावर को हम अटैच करेंगे। तो यहाँ पे मैं जो है वो दामन की डिज़ाइन आपको बता रही हूँ, सेम ऐसी ही मैंने स्लीव्स में भी बना के रेडी की है और इसी से जो है मैच करता हुआ हमने पैच बनाया है नेक में। तो वो आपको जो है मेरी फुल वीडियो में देखने मिल जाएगा, जो कि मैंने दूसरे चैनल पे अपलोड कर दी है। तो आप लोग जो है ज़रूर एक बार विज़िट करिएगा, तो आप लोगों को वो डिज़ाइन इंशाल्लाह अच्छी भी लगेगी, क्योंकि ये बिल्कुल प्लेन fabric था, उसके ऊपर मैंने इस तरह की डिज़ाइन बनाई है। ये देखिए हमारा जो दामन की डिज़ाइन है वो बिल्कुल रेडी है। ये देखिए करीब से बहुत ही प्यारी लग रही है। तो हमने जो ये फ्लावर कट किया है इसमें से बिल्कुल भी fabric नहीं निकलेगा, क्योंकि हमने नेट के ऊपर से कट किया है। अगर आप fabric के ऊपर से फ्लावर कट करते हैं तो आपकी उसकी किनारी को जो है वो अच्छे तरीके से फिनिशिंग देनी होगी। तो मैं आपको जो है इसका पूरा लुक दिखा रही हूँ। ये देखिए हमने नेक की डिज़ाइन कुछ इस तरीके से बना के रेडी की है और ये इसकी जो है वो स्लीव्स की डिज़ाइन है। तो स्लीव्स और दामन की डिज़ाइन मैंने आपके साथ शेयर कर दी है। नेक की पूरी डिज़ाइन जो है आप मेरे दूसरे चैनल पर देख सकते हैं। और ये इसका दामन है, क्योंकि बहुत ही प्लेन fabric है और प्लेन fabric के ऊपर हमने जो है इस डिज़ाइन को बना के रेडी किया है। तो आप लोग जो है इस वीडियो को पूरा ज़रूर वॉच करिएगा, आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी और आप लोग जो है एक Simple ड्रेस को Designer ड्रेस बना सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए दुआओं में याद रखें, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़। तो इस fabric से मैं इंशाअल्लाह जो है वो गरारा बनाने वाली हूँ, तो आगे मैं आपके साथ शेयर करूँगी इसकी वीडियो। तो ये इसका पूरा लुक आप देख लीजिए कमीज़ का।